हेलो दोस्तों, मैं हूं चंद्रकांत पांडे और आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल CHANDRA STUDY POINT पर। आज मैं आप सबके लिए लाया हूं उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को और बहुत सारे प्रश्नों को। उम्मीद करता हूं आप सबको पसंद आएंगे। अगर आप पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि अन्य लोगों तक भी इसका लाभ पहुंच सके। तो मैं अब वीडियो को स्टार्ट करता हूं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, पहला प्रश्न है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। उत्तर प्रदेश की राजधानी हो जाएगी लखनऊ। भाषा क्या है? हिंदी। उत्तर प्रदेश की भाषा क्या है? हिंदी। उत्तर प्रदेश की भाषा हिंदी। राजकीय चिन्ह, राजकीय चिन्ह क्या हो जाएगा? मछली और तीन कमान। राजकीय चिन्ह मछली और तीर कम, तीर कमान। उसके बाद बात करें राष्ट्र, राजकीय पुष्प की, तो बात हो जाएगी फलास। राजकीय पुष्प हो जाएगा पलास। उसके बाद उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष अशोक। उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष अशोक। उसके बाद बात करें उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस। उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु हो जाएगा बारह सिंगा। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु बारह सिंगा। उसके बाद बात करें उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल हॉकी। उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल हॉकी। उसके बाद बात करें सबसे छोटा मंडल। उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा मंडल तो हो जाएगा सहारनपुर। उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा मंडल सहारनपुर। उसके बाद बात करें प्रथम मुख्यमंत्री की, तो गोविंद बल्लभ पंत। तो उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? गोविंद बल्लभ पंत। तो हो जाएंगे उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री गोविंद बल्लभ पंत। उसके बाद करें, उसके बाद बात करें प्रथम महिला मुख्यमंत्री की, तो उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो सुचेता कृपलानी। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी। उसके बाद बात करें भारत में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफार्म, तो कौन कहाँ पर हो जाएगा? भारत का बात हो, हो रही है यहाँ पे, भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफार्म तो हो जाएगा <clears throat> गोरखपुर। गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद बात करें सर्वाधिक लंबी नहर की, तो हो, हो जाएगी सर्वाधिक लंबी नहर शारदा नहर। सर्वाधिक लंबी नहर शारदा नहर। उसके बाद बात करें ट्रांसफार्मर फैक्ट्री प्रदेश के किस नगर में स्थित है, तो किस नगर में स्थित है? झांसी में। कहाँ पर स्थित है? झांसी में। उसके बाद बात करें बुंदेलखंड विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है, तो ये भी झांसी में ही है। ट्रांसफार्मर फैक्ट्री प्रदेश के किस नगर में स्थित है? झांसी में। और बुंदेलखंड विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? झांसी में। उसके बाद बात करें भारत कला भवन कहाँ स्थित है, तो ये कहाँ पर स्थित है? वाराणसी में। भारत कला भवन कहाँ स्थित है? वाराणसी में। उसके बाद करें संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है, तो ये है वाराणसी में। कहाँ पर है? वाराणसी में। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? वाराणसी में। उसके बाद बात करें भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है, तो कहाँ पर है ये? कानपुर।
उसके बाद बात करें कृत्रिम अंग निर्माण निगम उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है, तो ये हो जाएगा कानपुर। कृत्रिम अंग निर्माण निगम उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है, तो हो जाएगा कानपुर। उसके बाद बात करें स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है, स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है, तो ये हो जाएगा Saharanpur. School of paper technology कहाँ स्थित है, सहारनपुर। उसके बाद बात करें आचार्य नरेंद्र देव बौद्ध विद्या संस्थान कहाँ स्थित है, तो हो जाएगा फैजाबाद अयोध्या। आचार्य नरेंद्र देव बौद्ध विद्या संस्थान कहाँ स्थित है, फैजाबाद अयोध्या। उसके बाद बात करें सबसे ऊंचा बांध, तो हो जाएगा रामगंगा बांध। सबसे ऊंचा बांध रामगंगा बांध। उसके बाद बात करें प्रदेश उत्तर प्रदेश की जलवायु क्या है, उत्तर प्रदेश की जलवायु हो जाएगी उष्णकटिबंधीय मानसूनी। उत्तर प्रदेश की जलवायु हो जाएगी उष्णकटिबंधीय मानसूनी। उसके बाद सबसे बड़ी नदी की बात करें, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी हो जाएगी गंगा। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी हो जाएगी, गंगा नदी। उसके बाद बात करें गंगा और यमुना नदी का संगम प्रयागराज। गंगा और यमुना नदी की सॉरी गंगा और यमुना नदी का संगम प्रयागराज। उसके बाद बात करें हिंगवा झील कहाँ स्थित है, हिंगवा झील कहाँ स्थित है, तो ये स्थित है वाराणसी में, हिंगवा झील वाराणसी में। उसके बाद बात करें सबसे बड़ा नगर, तो सबसे बड़ा नगर हो जाएगा कानपुर। उसके बाद बात करें उत्तर प्रदेश का नौचंदी मेला कहाँ लगता है, तो उत्तर प्रदेश का नौचंदी मेला लगता है मेरठ में। उसके बाद बात करें सबसे अधिक मेले कहाँ लगते हैं, तो ये लगते हैं मथुरा में। सबसे अधिक मेले कहाँ लगते हैं, मथुरा में। सबसे अधिक मेले मथुरा में। उसके बाद बात करें कुंभ के बाद यूपी का सबसे बड़ा मेला कौन सा है, तो हो जाएगा नौचंदी मेला। नौचंदी मेला कहाँ लगता है, मेरठ में। उसके बाद बात करें सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला, तो हो जाएगा प्रयागराज। सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला प्रयागराज। उसके बाद बात करें सबसे कम विधानसभा वाले कम सबसे कम विधानसभा सीटों वाला जिला, सबसे कम विधानसभा सीटों वाला जिला तो हो जाएगा श्रावस्ती। यहाँ पर सिर्फ एक सीट है। उसके बाद बात करें राज्य का परमाणु बिजली घर, तो कौन सा हो जाएगा, नारौरा। राज्य का परमाणु बिजली घर नारौरा। उसके बाद बात करते हैं उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले जिले, तो इसमें दो जिले आ जाते हैं, पहला हो जाएगा लखीमपुर और दूसरा हो जाएगा सोनभद्र। पहला हो जाएगा पहला हो जाएगा लखीमपुर, पहला लखीमपुर और दूसरा सोनभद्र। उसके बाद बात करें सर्वाधिक वन वाला जिला, तो हो जाएगा सोनभद्र। सर्वाधिक वन सोनभद्र में है। उसके बाद बात करें सबसे कम वन वाला जिला, तो हो जाएगा संत रविदास नगर और भदोही। पहला हो जाएगा संत रविदास नगर और उसके बाद दूसरा हो जाएगा भदोही। सबसे कम वन कहाँ पर है, संत रविदास नगर में और भदोही में। उसके बाद बात करते हैं प्रदेश के न्यूनतम क्षेत्रफल वाले जिले, तो कौन कौन से हो जाएंगे, संत रविदास नगर और गाजियाबाद। संत रविदास नगर और गाजियाबाद। उसके बाद बात करते हैं सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले, तो कौन कौन से हो जाएंगे, प्रयागराज और मुरादाबाद। सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले कौन कौन से हैं, प्रयागराज और मुरादाबाद। उसके बाद न्यूनतम की बात करें तो न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले हो जाएंगे महोबा और चित्रकूट। न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले हो जाएंगे महोबा और चित्रकूट।
उसके बाद बात करें प्रथम पक्षी विहार तो नवाबगंज उन्नाव हो जाएगा, उन्नीस सौ चौरासी में बना था। प्रथम पक्षी विहार नवाबगंज उन्नाव उन्नीस सौ चौरासी में, प्रथम पक्षी विहार नवाबगंज उन्नाव उन्नीस सौ चौरासी में बना था। उसके बाद बात करें प्रथम वन्य जीव अभ्यारण्य तो ये हो जाएगा चंद्रप्रभा चंदौली में है, ये उत्तर प्रदेश में। कब बना था? उन्नीस सौ सत्तावन में। उसके बाद बात करें अगला प्रश्न प्रश्न की बात करें तो यूपी का वर्तमान नाम अस्तित्व में कब आया था? तो उत्तर हो जाएगा बारह जनवरी उन्नीस सौ पचास को, बारह जनवरी उन्नीस सौ पचास को। उसके बाद बात करते हैं अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक प्रचलित लोक नृत्य तो ये हो जाएगा नौटंकी। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक प्रचलित लोक नृत्य नौटंकी। उसके बाद बात करें उत्तर प्रदेश से गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? उत्तर प्रदेश से गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? तो हो जाएगी तैंतालीस। कितनी कितनी है? तैंतालीस। उसके बाद बात करें क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी का भारत में स्थान तो हो जाएगा चौथा। क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी <clears throat> का भारत में स्थान कौन सा? चौथा। पहले स्थान पर हो जाएगा राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश और तीसरे पर महाराष्ट्र। पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश और तीसरे पर महाराष्ट्र। अगले प्रश्न की बात करें तो जनसंख्या की दृष्टि से प्रथम स्थान पर कौन सा है? तो हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न, देश की राजधानी तो उन्नीस सौ सॉरी अट्ठारह सौ अट्ठावन ईस्वी तक थी आगरा, उसके बाद हो गई अट्ठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ इक्कीस तक इलाहाबाद, उसके बाद उन्नीस सौ इक्कीस से अब तक है लखनऊ। उसके बाद बात करते हैं एग्रो पार्क, एग्रो पार्क कहाँ पर है? तो एग्रो पार्क है हापुड़, सहारनपुर, लखनऊ, वाराणसी, यहाँ पर एग्रो पार्क हैं। उसके बाद अगले प्रश्न की बात करें तो प्रदेश में नहरों की सर्वाधिक लंबाई कहाँ है? तो ये है रायबरेली में, रायबरेली में। उसके बाद बात करें प्रदेश की सबसे पुरानी नहर पूर्वी यमुना नहर, प्रदेश की सबसे पुरानी नहर पूर्वी यमुना नहर। उसके बाद बात करते हैं यूपी की सर्वाधिक लंबी नहर तो हो जाएगी शारदा नहर। उसके बाद बात करें यूपी में भूजल सप्ताह कब मनाया जाता है? तो हो जाएगा सोलह से बाईस जुलाई तक, सोलह से बाईस जुलाई तक। उसके बाद बात करें अगले प्रश्न की तो उत्तर प्रदेश में भूगर्भ दिवस कब मनाया जाता है? तो हो जाएगा दस जून को। कब मनाया जाता है? दस जून को। अभी ये पहला प्रश्न था यूपी में भूजल सप्ताह कब मनाया जाता है? तो ये था सोलह से बाईस जुलाई तक। उसके बाद बात करें इसमें ये वाले प्रश्न की तो सॉरी उत्तर प्रदेश में भूगर्भ दिवस कब मनाया जाता है? दस जून को। उसके बाद बात करें प्रदेश की प्रदेश की पहली खनिज खनिज नीति कब घोषित की गई? तो ये घोषित की गई उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे, उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को घोषित की गई प्रदेश की पहली खनिज खनिज नीति। उसके बाद बात करें उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला तो ये हो जाएगा बलिया। उसके बाद बात करें उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला तो ये हो जाएगा शामली, शामली। उसके बाद बात करें उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला तो ये हो जाएगा सहारनपुर। उसके बाद बात करें सबसे दक्षिणी जिला तो ये हो जाएगा सोनभद्र।
तो हो जाएगा सबसे पूर्वी बलिया, उसके बाद सबसे पश्चिमी शामली, सबसे उत्तरी सहारनपुर, सबसे दक्षिणी सोनभद्र। उसके बाद बात करें उत्तर प्रदेश का विभाजन तो ये नौ नवंबर दो दो हज़ार को, नौ नवंबर दो हज़ार को ग्यारह जिलों के साथ उत्तराखंड, ग्यारह जिलों के साथ उत्तराखंड। उसके बाद रेल पहिया कारखाना कहाँ पर है? तो ये है रायबरेली में। उसके बाद बात करें रेल सवारी कोच कारखाना तो ये रायबरेली में है। उसके बाद बात करें फुर्सतगंज हवाई अड्डा तो ये है रायबरेली में, सॉरी ये है रायबरेली में। उसके बाद अगले प्रश्न की बात करें तो ये है Indira Gandhi national aviation academy, तो ये कहाँ पर है? Fursatganj, Fursatganj Raebareli. Indira Gandhi national aviation aviation academy कहाँ पर है? फुर्सतगंज। आशा करता हूँ आपको आप सब लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।